जय हिंद दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूं कुछ ऐसे सेक्शन के बारे में जो CRPC का सेक्शन है, जिसके बारे में जानना आप लोगों के लिए बेहद ज़रूरी है। जैसे 144, 145, 133, ये CRPC का सेक्शन है। जो आप लोग कहते हैं कि 44 लग गया किसी ज़मीन पे, कहीं धारा 44 लगा हुआ है, 144 लगा हुआ है, जो आप बोलते हैं। 145 क्या होता है जो ज़मीनी विवाद में लगाया जाता है। आप पुलिस के पास कंप्लेन करते हैं, मान लिया कहीं ज़मीनी विवाद होता है, पुलिस के पास जाते हैं कंप्लेन करने के लिए, और पुलिस का क्या रोल है, पुलिस ज़मीनी विवाद में, प्रॉपर्टी विवाद में कितना रोल अदा कर सकती है, कितना उसका पावर है, ये सारी बात बताऊंगा। इसके अलावा आपको बताऊंगा 133 CRPC की सेक्शन, मतलब Dhara 133 बताऊंगा, वो भी बताऊंगा कि ये किस लिए लागू होता है, हालांकि atikraman के लिए है, लेकिन सारा कुछ समझाऊंगा बिल्कुल विस्तार से। आप पूरे वीडियो में बने रहिए। कहीं भवन निर्माण हो रहा है, अवैध भवन निर्माण हो रहा है, कोई किसी का ज़मीन कब्जा करके निर्माण कर रहा है, कोई किसी के ज़मीन में थोड़ा बढ़ा के निर्माण कर रहा है, कोई किसी में ज़बरदस्ती निर्माण कर रहा है, तो ये सब कैसे रोका जाता है, ये सारी प्रक्रिया बताऊंगा। मतलब बहुत सारी चीज़ें बताने वाला हूँ जो आम ज़िंदगी में लोगों के साथ होता है, आपके आसपास होता है, आपके गाँव समाज में होता है। आपके साथ नहीं हुआ तो किसी के साथ होगा तो आप राय मशवरा दे सकते हैं, उसको जानकारी दे सकते हैं। जानकारी रहना चाहिए कानून की। तो ये सारी जानकारी दूंगा, पूरे वीडियो में बने रहेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है पूरे वीडियो में बने रहेंगे। इस वीडियो को लाइक जरूर कर देंगे। जो वीडियो देख रहे हैं उसके नीचे लाइक का बटन है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है उसको लाइक कर दीजिए। और मन में कोई सवाल प्रश्न होगा तो कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे, उसका जवाब अगर नहीं दे पाया तो उस टॉपिक पर इसी प्रकार से वीडियो जरूर बना दूंगा। तो पहले मैं बता देता हूँ 144 के बारे में कि 144 लगता कहाँ। तो 144 जैसे कि कहीं धरना हो रहा है, कहीं पर प्रदर्शन हो रहा है, कहीं पर जुलूस निकलने वाला है, या फिर कहीं पर दंगा की संभावना है, इस तरह के किसी प्रकार की संभावना होती है, या फिर सामाजिक सामाजिक कहीं पर हिंसा होने की संभावना है, लोग एकत्रित हो रहे हैं, या फिर सांप्रदायिक कहीं पे कोई तनाव है, इस प्रकार की कोई संभावना होती है, तो वहाँ पे पावर होता है एसडीएम को, एसडीओ को। एसडीएम तो आप जानते ही हैं, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट, और इसे एसडीओ भी कहा जाता है, जिसे सब डिविजनल ऑफिसर कहा जाता है। तो शॉर्ट भाषा में एसडीएम या एसडीओ कहते हैं। अब इसको एसडीओ एसडीएम क्यों कहते हैं, आपको ये भी जान लीजिए, थोड़ा सा संक्षेप में बता देता हूँ। एसडीएम जब वो कोर्ट में होते हैं, कोर्ट में अपने कोर्ट में होते हैं तो उसे एसडीएम कहा जाता है, क्योंकि सब डिविजनल मजिस्ट्रेट हो जाते हैं वहाँ पर। लेकिन कोर्ट के वो बाहर होते हैं, किसी काम में जाते हैं कोर्ट से बाहर, जैसे क्षेत्र में कहीं पर काम रहता है, क्षेत्र की भ्रमण करते हैं, क्षेत्र की कोई मामला समस्या में जाते हैं, तो वहाँ वो एसडीओ होते हैं, सब डिविजनल ऑफिसर होते हैं। तो एसडीओ एसडीएम एक ही होते हैं, जगह जगह के ऊपर उनका पावर चेंज होता रहता है। तो आपको जानकारी के लिए बता दूं कि 144 लगाने का पावर उन्हीं को है, अधिकार उन्हीं को है। तो जब भी कहीं पे जुलूस निकलता है, कहीं पे धरना होता है, कहीं पे सामाजिक हिंसा होने की संभावना रहती है, कोई दंगा फसाद होने की संभावना रहता है, कहीं सांप्रदायिक तनाव हो जाता है, कहीं जातीय तनाव हो जाता है, या किसी प्रकार का इस तरह का लगता है कि वहाँ पर शांति भंग होने की संभावना है किसी जगह पर, किसी जिला में, किसी प्रखंड में, किसी पंचायत में, किसी गाँव में, तो वहाँ पर 144 लगा दिया जाता है, Dhara 144 की कार्रवाई की जाती है। इसमें क्या होता है कि चार लोग एक जगह पे एकत्रित नहीं हो सकते हैं, एक जगह खड़ा होकर बातचीत भी नहीं कर सकते हैं, जमा भी नहीं हो सकते हैं। अगर वो होते हैं, इस नियम का उल्लंघन करते हैं, अगर 144 यहाँ पे धारा लगा हुआ है, CRPC के सेक्शन 144 लगा हुआ है, वहाँ पर ज़बरदस्ती लोग चार लोग एकत्रित होते हैं, इस रूल को फॉलो नहीं करते हैं, कानून का पालन नहीं करते हैं, तो उनको अरेस्ट भी कर लिया जाता है, उन पर कानूनी कार्रवाई भी की जाती है और जेल भी भेजा जा सकता है। तो ये 144 होता है, CRPC का सेक्शन 144 लगा दिया जाता है, जो शांति भंग के लिए होता है। अब आगे आइए, आपको बता देता हूँ 145। 145 कब लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है। तो 145 का काम क्या है कि कहीं पर भवन निर्माण हो रहा है, भवन तो समझ रहे हैं, किसी का घर, बिल्डिंग, किसी प्रकार का कोई कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है, लेकिन वहाँ पर किसी को आपत्ति है, किसी को आपत्ति है कि भाई तुम जो घर बना रहे हो वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ है मेरे ज़मीन में, मेरे हिस्से में बढ़ा हुआ है, भाई अपने में बनाओ। लेकिन अगला बोल रहा है कि नहीं मैं अपने ज़मीन में बना रहा हूँ, और वो ज़बरदस्ती कर रहा है, वहाँ पर रोक नहीं रहा है, लेकिन वो मकान अगर बन गया तो फिर बाद में दिक्कत आ सकती है, तोड़ने में परेशानी आ सकती है। तो इसमें होता क्या है कि आप रोकना चाहते हो उसे, तत्काल रोकने के लिए बोलना, तत्काल रोकना चाहते हैं तो 145 की कार्रवाई करवा सकते हैं। कब्जा विवाद, जैसे किसी का कब्जा है, वो ज़मीन पर कब्जा है और वहाँ पर वो घर बना रहा है, मकान बना रहा है, लेकिन आपको ये पता है कि मेरी ज़मीन है, उस पर कब्जा कर रखा है, चाहे एडवर्स पोजीशन का ही मामला क्यों ना हो। एडवर्स पोजीशन मतलब atikraman का ही मामला होगा। atikraman का मतलब वो atikraman नहीं जो ज़बरदस्ती कर लिया जाता है, जो एडवर्स पोजीशन जिसे हम बोलते हैं प्रतिकूल कब्जा, उसके बारे में बोल रहा हूँ। जो बारह साल से ऊपर, बारह साल से ऊपर किसी के ज़मीन में, कोई निजी ज़मीन में कोई बिना रोक टोक के बारह साल से ऊपर रह जाता है, उसके पास कोई डॉक्यूमेंट्री प्रूफ हो जाता है वहाँ पर रहने का, तो फिर वो दावा कर सकता है। तो उस पर भवन निर्माण कर रहा है, घर बना रहा है, लेकिन आप जब घर तोड़ता है तो वहाँ पर जाके विवाद फैला देते हैं कि भाई ज़मीन मेरी है, इसके कागजात मेरे पास है, तो वहाँ पे आप रोक लगाना चाहते हैं कि निर्माण न करें, तो आप 145 की कार्रवाई करवा सकते हैं। इसके अलावा आप घर बना रहे हैं या फिर कोई काम करा रहे हैं अपना, कोई आदमी आकर वहाँ पर कब्जा को लेकर फायरिंग करता है, मारपीट करता है, यहाँ पर कि कोई दबंग लोगों को लेकर आता है, विवाद फैलाता है, वहाँ पर हिंसा फैलाता है, तो इसके लिए भी आप पुलिस चौकी में जा सकते हैं या फिर पुलिस स्टेशन में जा सकते हैं। वहाँ जब आवेदन देंगे तो वहाँ पे 145 की कार्रवाई किया जाता है। वहाँ से एसडीएम के आदेश पर, एसडीओ के आदेश पर वहाँ पर कार्रवाई कराया जाता है। किसी प्रकार का मतलब ज़मीनी विवाद से संबंधित कोई भी जब मामला होता है, शांति भंग होने की संभावना रहती है, हिंसा होने की संभावना रहती है, या फिर हिंसा हो जाता है, या फिर कंस्ट्रक्शन के काम पे रोक लगाना होता है, भवन निर्माण के काम पे रोक लगाना रहता है, किसी का घर बन रहा है ज़बरदस्ती अपने बढ़ा के बना रहा है, उस पर रोक लगवाना होता है कि मैं माफ़ी करवाऊंगा तभी बनने दूंगा, या फिर मैं इसको क्लियर करूंगा तभी बनने दूंगा। तो इस अवस्था में अगर ज़बरदस्ती बना रहा है तो उसे रोकने के लिए 145 की कार्रवाई होती है। इसके लिए आपको पुलिस स्टेशन में आवेदन देंगे या फिर एसडीएम के पास डायरेक्ट भी आप आवेदन देंगे तो 145 की कार्रवाई वहाँ पर की जाती है और वहाँ पर रोक लगा दिया जाता है, जो CRPC के सेक्शन 145 होता है, जिसे लोग कहता है अक्सर कुछ होता है तो चौवालीस लग गया उसके घर पे, वहाँ पे विवाद हुआ था जमीन का चौवालीस लग गया, वह चौवालीस नहीं होता है, ना ही एक होता है, वो 145 होता है। 144 होता है शांति भंग, जो सामाजिक रूप से शांति भंग हो रहा है, जुलूस निकल रहा है, कहीं पे रैली निकल रहा है, कहीं पे दंगा होने की संभावना है, कहीं पर हिंसा होने की संभावना है, उस शांति भंग में 144 लगा दिया जाता है कि लोग एकत्रित न हो। लेकिन जब ज़मीनी विवाद होता है, प्रॉपर्टी का विवाद होता है, कोई भवन निर्माण का विवाद होता है, तो उसमें रोक लगाने के लिए, तत्काल रोक लगाने के लिए, तत्काल रोक लगाने के लिए 145 लगाया जाता है। जैसे मान लिया जाए कोई कहीं पे घर बना रहा है, कोई व्यक्ति कहीं पे घर बना रहा है और आप उसमें कोई भी किसी प्रकार से विवादित हो जाता है, चाहे ज़मीन के इधर उधर को लेकर या फिर किसी प्रकार का ज़मीन के कागजात को लेकर या फिर मापी को लेकर, ज़मीन मापी को लेकर कर भी विवाद हो जाता है कि कुछ इधर उधर हो सकता है, ज़्यादा बढ़ा के बना रहा है या फिर अपने ज़मीन से अधिक वो पकड़े हुआ है, अधिक पकड़ के ज़मीन बना रहा है, तो इसके लेकर भी विवाद हो जाता है। या फिर छज्जा को लेकर विवाद हो जाता है, ज़्यादा छज्जा निकाल दिया घर का और रास्ते में पड़ रहा है या फिर किसी दूसरे के ज़मीन में जा रहा है, तो इस पर भी आप कार्रवाई करवा सकते हैं। तो होता क्या है, इस पर पुलिस आएगी, लेकिन पुलिस का पावर नहीं है। ज़मीनी विवाद में फैसला करने का पुलिस का कोई अधिकार नहीं है। आपको पहले बता दूं, जो सिविल मैटर होता है, जो ज़मीनी विवाद, ज़मीनी वाला सिविल मैटर, प्रॉपर्टी का मैटर होता है, उसमें पुलिस का कोई अधिकार नहीं रहता है। उसका सिर्फ काम होता है कि कुछ समय के लिए, कुछ महीनों के लिए रोक लगवा सकता है। इसके लिए 144 का कार्रवाई कर सकता है, 145 का कार्रवाई कर सकता है, ये सब जो होता है सेक्शन, ये सब कर सकता है, लेकिन वो उसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता है, किसी का पक्ष नहीं ले सकता है। वो 145 लगा के, CRPC का सेक्शन 145 लगा के ये कह दिया जाता है, ये कहा जाता है कि अब भाई आप कोर्ट जाओ, कोर्ट जाओ और वहाँ समझो। तो आप एसडीएम के पास जाएंगे, एसडीएम दोनों को नोटिस करेगा, वहाँ बुलाएगा कागजात लेके, कागजात सही पाया गया या गलत पाया गया, उसके आधार पर आपको बोला जाएगा, दोनों पार्टी में से किसी को बोला जाएगा या फिर दोनों को बोला जाएगा कि भाई आप दीवानी अदालत जाइए, सिविल कोर्ट जाइए और वहाँ पे मुकदमा कीजिए, वहाँ पे जो क्लियर होगा, वहाँ से जो जजमेंट आएगा उसके आधार पर आप काम करा सकते हैं। लेकिन फिलहाल 145 लगा के एसडीएम रोक लगा देता है। वो होता क्या है कि जिसके कब्जे में, जिसके कब्जे में दो महीने से, जब वो विवाद हुआ उससे दो महीने पहले तक का जिसका कब्जा होता है तब तक उसी का कब्जा माना जाता है एसडीएम कोर्ट के द्वारा। एसडीएम कोर्ट के द्वारा तत्काल प्रभाव से उसी का कब्जा माना जाता है। दो महीने पहले तक जिसका कब्जा था, मतलब दो महीने पहले से अभी तक जिसका कब्जा है उसी का कब्जा माना जाता है और उसी के कब्जे में वो प्रॉपर्टी रहता है या ज़मीन रहता है या फिर जो भी रहता है। और उसके बाद कोर्ट में केस चलता है, जब जजमेंट आएगा तो क्लियर होगा कि भाई किसका है, वो बात की बात है। ये एसडीएम जो 145 लगाते हैं, 144 लगाते हैं, ये तीन महीना से लेकर छः महीना तक उनका लगाने का पावर है, इतना दिन तक वो लगा सकते हैं रेगुलर। अगर ज़्यादा संभावना रहता है हिंसा का तो वो समय दर समय बढ़ा भी सकते हैं, ये उनका अधिकार है, उनका पावर है। अब बताता हूँ एक सौ तैंतीस, एक सौ तैंतीस क्या होता है, CRPC के सेक्शन 133 के बारे में जान लीजिए। ये होता है atikraman के लिए। अब atikraman सरकारी ज़मीन पर जो atikraman होता है उसके लिए होता है। जैसे कि मान लिया जाए कहीं पे सरकारी ज़मीन, पार्क, स्कूल या फिर किसी प्रकार का फील्ड है, रोड है, नाला है, कुछ भी है, उस पर अगर किसी ने atikraman कर लिया, atikraman का मतलब आप समझते ही होंगे, अगर नहीं समझ रहे हैं तो समझ लीजिए कितना प्रकार का atikraman होता है। atikraman जैसे कि कोई दुकान खोल लिया नाले पे, कोई कहीं रोड पे छज्जा डाल के या फिर ईंट से चुनाई करके वहाँ पे वो कुछ दुकान खोल लेता है छोटा मोटा, या फिर सरकारी ज़मीन पे कोई झोपड़ी गाड़ लेता है कहीं पे, या फिर रोड है, रास्ता है जो आम जनता के चलने के लिए होता है, लेकिन कोई कोई इंसान गाड़ी गाड़ी खड़ा कर देता है, फोर व्हीलर खड़ा कर देता है जिसमें आने जाने वालों को दिक्कत होती है, बोलने पर वो लड़ाई करता है, या फिर किसी प्रकार का सरकारी ज़मीन पर किसी प्रकार का atikraman हो, या फिर कोई घर बना रहा है गली में और नियम से अधिक, मतलब जैसे जो नगर निगम का नियम है, कानून है, उसको फॉलो नहीं करना, उससे आधे का छज्जा निकाल रहा है, उससे ज़्यादा छज्जा निकाल रहा है, इलीगल खिड़की निकाल रहा है कहीं पे, या फिर गलत तरीके से घर बना रहा है, तो ये सब 133 की कार्रवाई वहाँ पे किया जाता है atikraman के लिए। आप रोक लगाने के लिए जब एसडीएम कोर्ट में आवेदन देंगे, या फिर या फिर जरूरी नहीं कि डायरेक्ट आपको एसडीएम कोर्ट में ही जाना है या फिर एसडीओ के पास ही जाना है, आप पुलिस चौकी में, थाना में कहीं भी आवेदन कर सकते हैं, उसके खिलाफ कहीं भी आवेदन कर सकते हैं। पुलिस आएगा वहाँ पे रोक लगा देगा और 133 की कार्रवाई करेगी। और एक, अब अगर डायरेक्ट आप एसडीएम के पास जाते हैं, वहाँ आवेदन देते हैं आप, तो वहाँ के द्वारा भी जल्दीबाजी में लगा दिया जाता है 133, और वहाँ से पुलिस वालों को आदेश दिया जाता है कि जाकर वहाँ पर देखो और इस चीज़ को रोको। ये निर्भर करता है आपके एक्टिव होने पर, आप कितना एक्टिव है, कितना जल्दी आप पुलिस को सूचना देते हैं, कितना जल्दी आप एसडीएम के पास आवेदन देते हैं। जितना जल्दी देंगे उतनी जल्दी कार्रवाई होगी। मतलब कि आप पुलिस के पास सूचना देते हैं, पुलिस कार्रवाई नहीं करती, आप चुपचाप बैठ जाते हैं, तो हो सकता है कार्रवाई नहीं हो, लेकिन पुलिस के पास सूचना देते हैं, उसका कॉपी आपके पास रहता है और वो कार्रवाई नहीं करता है, तो आप एसडीएम के पास आवेदन देंगे और उसका कॉपी भी देंगे कि इससे पहले मैंने वहाँ दिया था लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई, तो तत्काल आदेश दिया जाएगा, तत्काल कार्रवाई कराया जाएगा, तत्काल उस चीज़ को रोका जाएगा atikraman का। किसी प्रकार का atikraman है, चाहे सड़क में atikraman कर रहा है, कोई पार्क में atikraman कर रहा है, कोई नाले पे atikraman कर रहा है, कोई रोड पे atikraman कर रहा है, कोई गली में atikraman कर रहा है, किसी भी प्रकार का कोई कब्जा करने की कोशिश कर रहा है, गाड़ी लगा के, झोपड़ी बना के, सामान रख के, पिन्नी डाल के, तिरपाल डाल के, किसी भी प्रकार से जिससे आम जनता को नुकसान हो या फिर उसको परेशानी हो रही हो, तो आप उसे हटवा सकते हैं आवेदन देके, उसे हटा दिया जाता है क्योंकि वो भूमि सरकारी होती है। तो ये हुआ 144, 145, 133, सबके बारे में मैंने क्लियर आपको बताया। लेकिन फिर भी आपको लगता है कुछ और पूछना है, कुछ और जानना है, किसी और सेक्शन के बारे में जानकारी लेनी है, तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए। मैंने आपको कहा कि कमेंट बॉक्स में आप लिखेंगे, पूरी विस्तार के साथ नई वीडियो मैं बना दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लिखेंगे जरूर, अब मैं उस पर वीडियो बनाऊंगा, बनाता ही हूँ। ये भी किसी का टॉपिक था, मैंने इस पर वीडियो बनाया। ये जरूरी नहीं कि मैं पर्सनल आपको जवाब ही दूँ, अगर नहीं दे पाया, कमेंट ज़्यादा संख्या में होता है तो जवाब नहीं दे पाता हूँ, तो वीडियो इसलिए बना देता हूँ कि जितने लोगों का सवाल होता है सबका मामला हल हो जाए और सभी को कुछ ना कुछ नई जानकारी हो जाए। मेरा वीडियो का मकसद ये होता है नई नई कानून की जानकारी को उपलब्ध कराना और हर चीज़ को जो नया नया कानून आता है, नए नए जजमेंट आते हैं, जो पुराने कानून है उसके बारे में जानकारी मुहैया कराना, ताकि आपको परेशानी नहीं हो, कभी कोर्ट कचहरी का चक्कर हो, आपको कोई ज़मीनी विवाद हो, किसी प्रकार का सिविल मैटर हो, तो आपको कुछ जानकारी रहे ताकि आप आगे जाके इसे सॉल्व कर सकते हैं। आप वहाँ पे अपना समझदारी के परिचय दे सकते हैं ताकि केस आपका जल्दी हल हो जाएगा, अपने हिसाब से काम करा सकते हैं। नेक्स्ट एपिसोड का वेट कीजिए, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, शुक्रिया दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों।